तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि घर बैठे एक यूट्यूब चैनल बना के अपनी अर्निंग स्टार्ट करें तो वो किस तरह से ये सब करना है। अगर आपके पास पीसी वगैरह, कंप्यूटर वगैरह, लैपटॉप कुछ भी नहीं है तो आप चाहें तो अपने एंड्रॉयड फ़ोन से भी ये सारा वर्क कर सकते हैं। आज इस वीडियो में आपके लिए बताने वाला हूं कि आप घर बैठे अपने एंड्रॉयड फ़ोन से ही एक यूट्यूब चैनल पूरा किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं और कंप्लीट सेटिंग के साथ मैं आपके लिए बताऊंगा। अगर शुरू करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है और ज़रा वीडियो को ध्यान से आखिर तक देखिए और वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं, यूट्यूब पर वीडियोज़ अपलोड करना चाहते हैं और अर्निंग स्टार्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर वो आपके लिए सबसे पहले तैयारी करना होगी। तो दोस्तों हमारे लिए सबसे पहली ज़रूरत है वो है अगर आपके पास लैपटॉप है तो और भी अच्छी बात है, वरना आपके लिए एक स्मार्टफोन से भी काम चल जाएगा। सेकंड है आपका एक मोबाइल नंबर और तीसरा है एक ईमेल आईडी जो कि आपके पास ऑलरेडी होगी ही। अगर नहीं है तो उसमें मैं आपके लिए स्टार्ट से यहीं से ही बताने वाला हूँ कि आपके लिए एक जीमेल आईडी किस तरह से क्रिएट करना है और क्रिएट करने के बाद आप उसी से ही अपना यूट्यूब चैनल किस तरह से स्टार्ट करना है। तो, तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपके लिए सब कुछ बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम हमारे इस मोबाइल से एक ईमेल आईडी बनाएंगे और मेल आईडी बनाने के बाद हम अपना यूट्यूब चैनल क्रिएट करेंगे। सब कुछ मैं आपके लिए इस वीडियो में कंप्लीट बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों उठाइए अपना स्मार्टफोन। तो दोस्तों यहाँ पर मैं जो भी करने वाला हूँ वो आपके लिए सब कुछ इस स्क्रीन पर दिखता जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपके लिए सबसे पहले अपना एक जीमेल आईडी क्रिएट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं वो क्रिएट करने वाला हूँ। तो चलिए मैं सबसे पहले अपना जीमेल आईडी क्रिएट कर लेता हूँ। अगर नहीं आता आपको तो यहाँ पर वो भी आप सीख लीजिए। तो चलिए मैं एक जीमेल आईडी क्रिएट करता हूँ। तो जीमेल आईडी बनाने के लिए दोस्तों आपके सामने कई तरह के ऑप्शन दिखते हैं। जैसे कि अगर आप प्ले स्टोर भी साइन करते हैं तो भी आपके लिए जीमेल आईडी का ऑप्शन आ जाता है, अगर आपकी जीमेल आईडी से साइन नहीं है तो। वरना आप चाहें तो अपने मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद भी यहाँ से आप यहाँ पर आपके लिए फाइंड करना है अकाउंट एंड सिंक का ऑप्शन। तो, तो हमारे लिए यहाँ पर ऐड अकाउंट का ऑप्शन है, हमें इस पर क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद हमारे लिए गूगल का ये जो ऑप्शन है इस पर ही आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर थोड़ी सी प्रोसेस लेगा। प्रोसेस लेने के बाद अगर आपका ऑलरेडी कोई मेल आईडी है आपके पास तो यहाँ पर आप वो डालकर अपना पासवर्ड डालने के बाद एंटर कर सकते हैं। वरना अगर आपको अपना अकाउंट न्यू क्रिएट करना है तो क्रिएट अकाउंट का ये जो ऑप्शन दिया है आपको इस पर क्लिक करना होगा। फर्स्ट नेम यहाँ पर हम दे देते हैं, जो भी आप जिस नाम से बनाना चाहते हैं वो नाम आप यहाँ पर दे दीजिए। हम नेक्स्ट कर देते हैं। यहाँ पर आपकी जो भी बर्थ डेट है वो आपके लिए यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पर आपके लिए अब नेक्स्ट पेज में आने के बाद तो यहाँ पर आपके लिए जो भी आईडी अपने हिसाब से बनाना है वो यहाँ पर क्रिएट कर लीजिए। नेक्स्ट पेज में आने के बाद आपके लिए अपना कोई स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड कुछ ऐसा लेना है जिसमें आपके सिंबल्स भी हों, कुछ न्यूमेरिक भी हो, अल्फ़ाबेट्स वगैरह भी हो, कुछ इस तरह से आपके लिए क्रिएट कर लेना है।
पासवर्ड जब आपका सक्सेसफुल क्रिएट हो जाता है, आपकी मेल आईडी क्रिएट हो जाती है, तो यहाँ पर ऐड फ़ोन नंबर का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पर आपका अगर आपको ऐड फ़ोन नंबर यहाँ पर देना है तो आप दे सकते हैं, वरना आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ़िलहाल मैं स्किप ही कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप नेक्स्ट कर दीजिए। अब नेक्स्ट में यहाँ पर आपके लिए I agree का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पर I agree के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। तो फाइनली हमारा अकाउंट क्रिएट हो चुका है और ऐड भी हो चुका है। अब हमारे लिए स्टार्ट क्या करना है, हमारे लिए हमारी जो यूट्यूब एप्लीकेशन है उसको ओपन करना है और वहाँ पर हमारा जो यूट्यूब चैनल है क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर हमारे पास जो यूट्यूब एप्लीकेशन है उसी को ही हम ओपन करते हैं और यहाँ पर हमारे लिए ये जो आप देख सकते हैं, ये जो साइड में राइट कॉर्नर में यहाँ पर ये जो आइकॉन है इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो ओल्ड अकाउंट है तो वो है यहाँ। तो यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट अभी अभी हमने जो आईडी क्रिएट की है उससे हमें साइन करना होगा। तो हमारा ये जो साइन पे क्लिक करने के बाद अकाउंट्स का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर हमारे लिए जो नेक्स्ट जो हमने आईडी क्रिएट की है, जो ऐड हुई है, वो नीचे की तरफ शो हो रही है, तो हमें इस पर ही क्लिक करना होगा। तो देख सकते हैं कि हमारी ये जो आईडी है इससे साइन हो चुका है और ऊपर के साइड आपके लिए यहाँ पर शो हो जाएगा। अब हमारे लिए जो यूट्यूब चैनल क्रिएट करना है तो उसके लिए हमारे लिए नेक्स्ट स्टेप है कि इसी आइकॉन पर क्लिक करने के बाद योर चैनल का ये जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और क्रिएट चैनल का ऑप्शन हमें मिल जाता है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो अब हमारे लिए नेक्स्ट एडिट चैनल का ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना होगा और अब हमारा ये जो नाम शो हो रहा है तो हमारे चैनल का डायरेक्ट यही नाम आया है, मगर हम चाहते हैं कि हमारा चैनल का जो नाम है कुछ यूनिक हो, कुछ हटके हो। तो हमारे लिए जो पेंसिल का आइकॉन है इस पर हमें क्लिक करना होगा। आपको दोस्तों यहाँ पर चैनल का नाम ऐड करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना होगा कि आप कुछ ऐसा चैनल नेम ऐड करें जो आपको यूनिक लगे और बाकी लोगों से कुछ हटके हो, जो सुनने में भी कुछ अट्रैक्टिव लगता हो और जो आपके चैनल के वीडियोज़ से रिलेटेड। तो जैसे कि दोस्तों मैं इस चैनल को हेल्थ टिप्स वीडियो से रिलेटेड बना रहा हूं, तो यहाँ पर मुझे कुछ ऐसा नाम चुनना होगा जो हेल्थ टिप्स से रिलेटेड हो। जैसे कि मान लीजिए आप अगर वीडियो को टेक वीडियोस वगैरह का चैनल बना रहे हैं तो आप टेक नाम से ही कोई ऐसा चैनल क्रिएट करें जो आपकी वीडियो और चैनल के ऊपर शूट हो। तो जैसे कि हम यहाँ पर हेल्थ से रिलेटेड अपना चैनल को यहाँ पर बना रहे हैं तो हमारे लिए हेल्थ से रिलेटेड ही कोई नाम ऐसा चुनना होगा। तो यहाँ पर जो मैंने सोच रखा है वो है डिजिटल ऑन केयर नाम से। तो हमने हमारे चैनल का नाम सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर हमने ये ऐड कर दिया है और डाल दिया है, तो और इसी नाम से हमारा अब चैनल क्रिएट होने वाला है। तो यहाँ पर अब हम ओके कर देते हैं।
ये देखिए हमारे चैनल का नाम चेंज हो चुका है। तो अब नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर ऐड ए डिस्क्रिप्शन। तो दोस्तों यहाँ पर अब जो आपकी डिस्क्रिप्शन है, आप किस टॉपिक पर अपना चैनल क्रिएट करना चाहते हैं, आपके वीडियोस में आप क्या दिखाना चाहते हैं, अपने यूजर्स को क्या बताना चाहते हैं, तो वो आपके चैनल से रिलेटेड और कुछ अपने आप से भी रिलेटेड आपके लिए कुछ अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड करना होगा, जिससे कि आपके बारे में और आपके चैनल के बारे में आपके व्यूअर्स जान सकें। अगर आप आप उनसे कॉन्टैक्ट भी करना चाहते हैं तो आप अपना, अपना चाहें तो कॉन्टैक्ट नंबर है, व्हाट्सएप वगैरह है, या फिर अपना इंस्टाग्राम आईडी वगैरह, ये सब कुछ ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे लिए इतना इस मोबाइल से करने के बाद अब हमारे लिए नेक्स्ट जाना है हमारे मोबाइल ब्राउजर में, जिससे कि हमारे चैनल की बाकी सेटिंग हम कर सकें। अब यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट दो चीज़ और हैं, वो भी आपके लिए ऑलरेडी कंप्लीट करके रखना होगा। वो है आपका चैनल का लोगो और दूसरा है आपका बैनर, जो कि आपके बैकग्राउंड में यहाँ पर लगेगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने वो ऑलरेडी क्रिएट कर रखे हैं, तो आपको इन दोनों को भी ऑलरेडी क्रिएट करके रखना होगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मेरे पास दो चीज़ें जो मुझे चाहिए, जैसे कि लोगो है और बैनर है, तो यहाँ पर मैंने दोनों ऑलरेडी क्रिएट करके बना के रख ली हैं। तो यहाँ पर ये जो ऐड करना है तो वो यहाँ से मैं ऐड नहीं करने वाला। अब इसके लिए मैं जाने वाला हूँ अपने मोबाइल के ब्राउजर में, और क्योंकि दोस्तों बाकी यूट्यूब की जो सेटिंग्स वगैरह होती हैं वो मैं आपके लिए उसी ब्राउजर में जाने के बाद बताऊंगा। तो यहाँ पर मैं ओपन करने वाला हूँ गूगल क्रोम। तो अब हम हमारे मोबाइल स्क्रीन को जो है रोटेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ यूट्यूब, जैसे कि यहाँ पर ही आ रहा है। देख सकते हैं कि हमारा ये जो आइकॉन दिख रहा है अभी इसमें कोई भी आईडी साइन नहीं है। तो यहाँ पर हम ब्राउज़र में ही यूट्यूब ओपन कर लेते हैं और हमारे लिए जो एप्लीकेशन का ऑप्शन दिया है इसमें हमारे लिए ओपन नहीं करना, हमारे लिए ब्राउज़र को ही सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर ये ओपन नहीं हो रहा ब्राउज़र में, तो इसके लिए अगर आपके साथ में अगर ऐसा होता है तो आप इसे कुछ देर टैप कीजिए और ओपन इन न्यू टैब का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो नेक्स्ट टैब है यानी जो यूट्यूब है वो आपका खुल जाएगा नेक्स्ट टैब में। और यहाँ पर ये जो थ्री डॉट्स हैं इस पर क्लिक करने के बाद आप कर दीजिए डेस्कटॉप साइट के ऑप्शन पर क्लिक। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी चैनल जो है ये स्टार्ट अभी नहीं हुआ है, क्योंकि हमें पहले तो हमारी जो आईडी है उससे साइन करना होगा। तो ये जो साइन का ऑप्शन दिख रहा है इस पर हमें क्लिक करना है और आप देख सकते हैं कि हमारी जो आईडी है वो सामने आ चुकी है। अगर आपकी कोई और आईडी से भी साइन है तो आप ये जो एरो का ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे तो हमारी बाकी आईडी है वो भी ओपन हो जाती है। तो हमारी जो नेक्स्ट आईडी है हम उससे साइन कर लेते हैं और कंटिन्यू एज वीरेंद्र नाम से क्लिक कर देते हैं। थोड़ी प्रोसेस ले रहा है, हो गया कंप्लीट, साइन हो चुका है। ये डी क्यों आया?
तो डी इसलिए आया क्योंकि हमने हमारे चैनल का नाम डिजिटल ऑन क्या नाम से बनाया था, वरना अभी आप इसको चेंज करेंगे यानी आप अपना लोगो लगाएंगे तो यहाँ पर वो लोगो आपका शो होने वाला है। तो अगर आपके पास लोगो नहीं है तो ये लोगो किस तरह से बनाना है तो आप हमारे पिछले वीडियोस देखिए, जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है और आई बटन में भी आपके लिए मिल जाएगा। तो इनको देखकर आप लोगो वगैरह डिजाइन करना सीख सकते हैं और बैनर किस तरह से क्रिएट करना है तो वो भी आप सीख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अब हमारे लिए जो पहली सेटिंग है, ये जो डी लिखा है, जो आइकॉन है, इसी पर ही आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आपके लिए दिख रहा होगा योर चैनल, तो यहाँ पर आपके लिए योर चैनल पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारे लिए कस्टमाइज चैनल का ये जो ऑप्शन है, अब हमारे लिए इस पर क्लिक करना होगा। और यहाँ पर ये जो स्टूडियो का ऑप्शन दिख रहा है तो हमारे लिए कंटिन्यू टू स्टूडियो या गेट द ऐप, तो ये नीचे का ये जो ऑप्शन है कंटिन्यू स्टूडियो, इस पर आपको क्लिक करना है नीचे के साइड। यहाँ पर हमारे लिए कंटिन्यू कर देना है। तो अब हम आ चुके हैं हमारे चैनल कस्टमाइजेशन सेक्शन में। तो यहाँ पर हमारे लिए जो चैनल की सेटिंग्स वगैरह है वो पहले कंप्लीट कर लीजिए। तो, तो ये दो सेटिंग तो बाद में होंगी आपकी। ये जो ब्रांडिंग का ऑप्शन दिख रहा है इस पर हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर अब हम जो पहला वर्क करेंगे वो है चैनल जो लोगो है वो अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास में जो चैनल लोगो है वो मैं अपलोड करने वाला हूँ। तो यहाँ पर हमारे पास ये जो है डिजिटल ऑन केयर नाम से ये जो चैनल हमने क्रिएट किया है इसे हम यहाँ पर अपलोड कर देते हैं। तो इसे हम कर देते हैं डन। तो ये देख सकते हैं हमारा चैनल लोगो लग चुका है। और अगर आपके लिए कभी ये चेंज करना हो या रिमूव करना हो तो ये ऑप्शन आ जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा बैनर इमेज, तो हमारे पास में वो भी ऑलरेडी बना के रख रखा है तो वो भी हम यहाँ से अपलोड कर देते हैं। तो ये जो अपलोड ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करते हैं। तो ये है हमारा चैनल बैनर, तो इसे हम कर देते हैं डन। तो दो चीज़ें हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं और अपलोड भी हो चुकी हैं। तो यहाँ आपके लिए दोनों चीज़ें ऑलरेडी बना के रख रखनी होगी। तो यहाँ पर अब जो तीसरी है वीडियो वाटरमार्क। वाटरमार्क में आप चाहे तो अपना चैनल का लोगो भी डाल सकते हैं, या फिर आपके पास अगर कोई पीएनजी फॉर्मेट का कोई इमेज है, या फिर आप अपना ही इमेज डाल दीजिए। तो अपलोड का ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। तो मेरे पास कई ऐसी इमेज हैं जो मैंने काफ़ी टाइम पहले बना के रख ली थी पीएनजी फॉर्मेट में। तो ओके, ठीक है, तो ये डाउन कर दिया है। ओके, तो ये हो चुका है हमारे चैनल का लोगो अपलोड, ठीक है, जो कि सब्सक्राइब बटन में आएगा। अब यहाँ पर अब आपके लिए जो display time end of video, video के आखिरी में शुरू होना चाहिए, या कस्टम स्टार्ट टाइम यानी वीडियो के स्टार्ट में आपका ये जो सब्सक्राइब बटन है वो शो होना चाहिए, या एंटायर वीडियो यानी फुल वीडियो में आपकी शो होना चाहिए। तो इसकी जो सेटिंग है आपको एंटायर वीडियो में शो करने के लिए हमने ये जो तीसरा ऑप्शन है इस पर क्लिक कर दिया है। और अब आपके लिए यहाँ पर पब्लिश का ये जो बटन है आप क्लिक क्लिक करना है। मगर मगर रुकी रुकी रुकी, यहाँ पर अभी बेसिक इन्फो का ये जो बटन है यहाँ पर भी आपके लिए अपना जो डिस्क्रिप्शन है वो आपके लिए यहाँ पर ऐड करना होगा। तो मेरे पास ऑलरेडी जो मैंने डिस्क्रिप्शन लिख रखा है तो मुझे वहाँ पर कॉपी कर लेना और यहाँ से मैं पेस्ट कर देता हूँ।
तो सेलेक्ट ऑल, कॉपी, और यहाँ से जाते हैं हम हमारे चैनल में। तो यहाँ पर ये जो डिजिटल ऑन केयर का ये जो डिस्क्रिप्शन है तो यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। और जो सोशल मीडिया लिंक्स है वो किस तरह से ऐड करना है वो भी अभी हम देखते हैं। तो यहाँ पर हमने हमारा जो डिस्क्रिप्शन है वो ऐड कर दिया है।
नेक्स्ट है आपका पेज जब स्क्रॉल करेंगे तो आपके चैनल का यूआरएल आपके लिए यहाँ पर मिल जाता है। फिर है लिंक्स, तो आपको यहाँ से लिंक्स ऐड करना है। जैसे कि आपको अपने अबाउट सेक्शन में social media add link add करना है तो ऐड लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ बॉक्सेस ओपन होंगे। तो यहाँ पर आपको सोशल मीडिया का नाम और उस सोशल मीडिया के लिंक आपको ऐड करना है। तो फिलहाल मैं ये ऐड नहीं करने वाला, तो ये आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं। फिर है आपका लिंक्स ऑन बैनर, तो ये क्या है दोस्तों, जब आप किसी भी चैनल को ओपन करते हैं, उसका पेज देखते हैं, तो यहाँ पर आपको बैनर के ऊपर यहाँ पर कुछ लिंक्स दिखती हैं। तो यहाँ पर आप वो लिंक कैसे ऐड कर सकते हैं, तो यही लिंक्स ऑन बैनर, तो यहाँ पर आप अपने बैनर पर लिंक ऐड कर सकते हैं। तो आप चाहें तो ये ऐड कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं ये कोई भी लिंक ऐड नहीं करने वाला क्योंकि ये सब मैं बाद में करूँगा, आप चाहें तो अभी कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका कॉन्टैक्ट इन्फो। तो यहाँ से दोस्तों आप अपने अबाउट जो सेक्शन है वहाँ पर आप अपना कॉन्टैक्ट इन्फो में अपना नंबर या फिर अपने ईमेल आईडी जरूर दीजिए। जैसे कि अगर कोई भी व्यूअर्स वगैरह या फिर कोई भी कंपनी वगैरह अगर आपसे प्रोडक्ट रिव्यू कराने के लिए आपसे कॉन्टैक्ट करती है तो यहाँ पर आप अपना कोई भी मेल आईडी या फिर नंबर वगैरह जरूर ऐड कीजिए।
अब दोस्तों यहाँ से आते हैं हम बैक इस पेज में आ चुके हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमारे लिए कुछ और ऐसी सेटिंग करना है जिससे हमारे चैनल को हम फास्ट ग्रो कर सकते हैं। ये सेटिंग भी अभी कर लीजिए जिससे कि आपके चैनल स्टार्ट से ही ग्रो करना शुरू हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो सेटिंग का ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने कुछ और ऑप्शन दिख जाते हैं, तो इन ऑप्शन के अंदर कुछ और भी सेटिंग्स हैं। तो जनरल में हमारे लिए यहाँ पर कुछ भी शो नहीं हो रहा, तो हम चैनल का ये जो ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर हमारे लिए बेसिक इन्फो में देख सकते हैं कि कंट्री हमारे लिए चूज़ करना होती है। तो हमारे डिफ़ॉल्ट में इंडिया है, अगर आप कोई अदर कंट्री से हैं तो आप उस कंट्री को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप इसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कई सारी कंट्रीज़ यहाँ पर आ जाती हैं। नेक्स्ट स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने कीवर्ड्स का ऑप्शन आ जाता है। तो दोस्तों आपका चैनल किस कैटेगरी का है, आप किस कैटेगरी की वीडियोस यहाँ अपने चैनल पर डालते हैं, तो उससे रिलेटेड आपके यहाँ पर कीवर्ड्स टाइप करना है, जैसे कि यूट्यूब भी समझ सके कि आपकी किस टाइप की वीडियोज़ हैं, जैसे कि यूट्यूब भी आपके चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करे और जो भी व्यक्ति सर्च करेगा तो इन कीवर्ड्स की वजह से आपका चैनल सामने आएगा। अब नेक्स्ट सेटिंग है दोस्तों एडवांस सेटिंग। इस पर क्लिक करने के बाद आपके लिए तीन ऑप्शन मिलते हैं। दोस्तों अगर आपका चैनल बच्चों के लिए है, आपकी वीडियो कैटेगरी जो है बच्चों के लिए है, तो आप यस सेलेक्ट कर दीजिए। अगर आप कोई भी कंटेंट बच्चों के लिए नहीं बनाते तो आप नो सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका कोई कंटेंट बच्चों के लिए और कुछ बड़ों के लिए है तो आपको हर वीडियो को मैन्युअली सेलेक्ट करना हो तो आप तीसरा ऑप्शन को चुन सकते हैं। बस ध्यान रहे जब भी आप वीडियो अपलोड करेंगे तो तीसरा ऑप्शन अगर यहाँ पर आपने चुना है तो आपको मैनुअली आपको अपनी वीडियो के हिसाब से कैटेगरी वहाँ पर चुनना होगी। अब नीचे आप
देख सकते हैं सब्सक्राइब काउंट। तो यहाँ पर आपको अपने व्यूअर्स के लिए या किसी भी के भी लिए अगर आपको सब्सक्राइबर शो करना है, जैसे कि कोई भी आपके सब्सक्राइबर काउंटिंग देख सके, तो यहाँ पर आप चेक मार्क रहने दीजिए, वरना आप इसे अनचेक भी कर सकते हैं। अगला ऑप्शन है दोस्तों फीचर्स एलिजिबिलिटी। तो यहाँ पर दोस्तों आपके ये दोनों ऑप्शन है, यहाँ पर आपके लिए एनेबल करना होंगे। फर्स्ट तो आपका एनेबल कर ही लीजिए और सेकंड को जब आप एनेबल करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने मोबाइल नंबर को वेरीफाई करवाना होगा। तो यहाँ पर हमने ऑलरेडी वेरीफाई करवा लिया है क्यों, और मैं इसका रिकॉर्डिंग नहीं कर पाया, मगर आपके लिए यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर को जो ऑप्शन आएगा यहाँ पर, जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो वहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर जैसे एंटर करेंगे तो आपको ओटीपी के द्वारा आपको मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा। और जैसे ही वेरीफाई हो जाता है तो यहाँ पर आपके लिए चार ऑप्शन एनेबल हो जाते हैं, जैसे कि आप पंद्रह मिनट से ज़्यादा की वीडियोज़ अपलोड कर सकते हैं, थंबनेल वगैरह अपनी वीडियोज़ पर अपलोड कर सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग मिल जाती है आपको, और कंटेंट आईडी का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो यहाँ से चलते हैं हम बैक, और अब नेक्स्ट सेटिंग है आपकी अपलोड डिफॉल्ट्स में। तो यहाँ पर आप बेसिक इन्फो में देख सकते हैं टाइटल और डिस्क्रिप्शन। दोस्तों यहाँ पर आपके लिए वो टाइटल देना है जिससे कि आपको अगर हर वीडियोज़ में कोई एक सिंगल वर्ड हो या फिर कोई ऐसा टाइटल जो आपको हर वीडियोज़ में टाइप ना करना पड़े। जैसे ही आप कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो वो टाइटल और डिस्क्रिप्शन आपके वही के वही ऑटोमेटिक आ जाएंगे, जो कि आपको बार बार टाइप ना करना पड़े। जैसे कि आप चाहें तो अपने चैनल का लिंक दे दीजिए अपने डिस्क्रिप्शन में, जैसे कि आपको बार बार ऐड नहीं करना पड़ेगा और बार बार आपको अपनी सेटिंग में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरह के कोई भी टाइटल वगैरह या फिर डिस्क्रिप्शन या फिर टैग वगैरह भी नीचे ऑप्शन मिल जाता है, तो आप चाहें तो वो भी यहाँ पर आप दे सकते हैं। नेक्स्ट है आपका एडवांस सेटिंग में, तो यहाँ पर आपके लिए लाइसेंस रिलेटेड आपकी सेटिंग है। दोस्तों अगर आपकी वीडियोज़ क्रिएटिव कॉमन टाइप में बनाना चाहते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर दो तरह के लाइसेंस मिलते हैं, स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस और क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस। तो यहाँ पर दोस्तों स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस जैसे कि आप किसी के भी लिए भी अपनी वीडियो को यूज़ करने की परमिशन नहीं दे रहा है, और अगर यहाँ पर आप क्रिएटिव कॉमन का ये जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट कर देते हैं तो इसका मतलब है कि आप अपनी वीडियोस को कोई भी यूज़ कर सकता है, आप इसके लिए परमिशन दे रहे हैं। तो यहाँ पर हम स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस सेलेक्ट रहने देंगे क्योंकि हम हमारी वीडियोस को किसी को भी यूज़ नहीं करने देना है। अब यहाँ पर आपकी कैटेगरी है, तो आपका चैनल किस कैटेगरी का है, तो यहाँ पर आप अपने चैनल के हिसाब से जो भी कैटेगरी है वो यहाँ पर आप चुन सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं लैंग्वेज एंड कैप्शन सर्टिफिकेशन। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो वीडियो लैंग्वेज क्या है, आप जैसे कि हिंदी वीडियोज़ अपलोड करते हैं, इंग्लिश या फिर कोई अन्य भाषा में, तो यहाँ पर आप अपनी वीडियो लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हैं, वरना आप इसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप कमेंट का ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप अपने चैनल पर सभी कमेंट्स को अलाउ रखना चाहते हैं तो आप अलाउ ऑल कमेंट पर कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप सभी कमेंट्स को डिसेबल करना चाहते हैं तो आप डिसेबल कीजिए, या फिर आप कुछ गिने चुने या सिलेक्टेड कमेंट्स वगैरह को यहाँ पर रखना चाहते हैं, जैसे कि अगर कोई आपके लिए कोई बुरा भला अगर बोलता है तो इस तरह के अगर आप कमेंट वगैरह अगर आते हैं तो आप वो हिसाब से अपनी सेटिंग को यहाँ पर चुन सकते हैं। नीचे है user can view rating for this video. दोस्तों अगर आप अपनी वीडियो रेटिंग को सभी के लिए शो रखना चाहते हैं तो आप इसे चेक रहने दीजिए, वरना आप इसे अनचेक कर देंगे तो आपकी वीडियो रेटिंग यानी लाइक डिसलाइक वगैरह आपकी कोई भी चीज़ें कोई भी व्यूअर्स वगैरह नहीं देख पाएगा। परमिशन में आपके लिए कोई भी खास सेटिंग्स नहीं है। नीचे है आपकी कम्युनिटी। कम्युनिटी में आपके लिए यहाँ पर एडवांस फिल्टर्स में आपके लिए मॉडरेटर का ऑप्शन है। तो यहाँ पर दोस्तों ये यूज़ में तब आता है जब आप अपनी टीम के साथ में यानी यूट्यूब टीम के साथ में दो चार व्यक्तियों के साथ में अगर काम कर रहे हैं और आपके चैनल को अगर कोई और लोग भी एक्सेस कर सकें आपकी गैर हाजिरी में, तो आप चाहें तो वहाँ पर आप इन ऑप्शन का यूज़ करके अपने मॉडरेटर सेट कर सकते हैं। तो फिलहाल आपको इन ऑप्शन की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और अगला ऑप्शन है आपका एग्रीमेंट्स। तो एग्रीमेंट्स में भी आपकी कोई भी सेटिंग्स वगैरह नहीं है। तो यहाँ पर लास्ट में आपके सेव बटन पर ये जो नीचे दिया गया है इस पर क्लिक जरूर करें, वरना आपकी कोई भी सेटिंग सेव नहीं हो पाएगी।
दोस्तों एक नए यूट्यूब चैनल को क्रिएट करने के हिसाब से आपके चैनल में जो भी सेटिंग है लगभग है वो पूरी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आपकी बाकी जो सेटिंग है, जैसे जैसे आपका चैनल ग्रो होता जाएगा आपके फीचर्स एनेबल होते जाएंगे, तब आपके लिए उनमें कुछ एक्स्ट्रा सेटिंगें भी करना पड़ेंगी। यहाँ पर अब आपके लिए सबसे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है अपने कंटेंट पर, क्योंकि दोस्तों आपके चैनल पर अभी मोनेटाइजेशन एनेबल करवाने के लिए आपको एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट करना जरूरी है। आपका कंटेंट आप जितना अच्छा बनाएंगे, आपके व्यूअर्स वगैरह, आपके सब्सक्राइबर्स और आपका जो चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम है उतनी जल्दी कवर कर लेंगे। तो दोस्तों अब आप चाहें तो अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करना स्टार्ट कर सकते हैं। मुझे आशा है दोस्तों कि आपका चैनल जल्द से जल्द ग्रो अप कर लेंगे। तो दोस्तों वीडियो से अगर कुछ हेल्प मिली हो, पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो लाइक जरूर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिए। तो अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।